Good morning to all of you. दोस्तों, यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय की ओर से, जो कि 31 मई को जारी की गई थी ये नोटिस। और इसमें क्या है सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं। जहाँ पर सभी स्टूडेंट्स को शासन के ऑबिकस पोर्टल पर एक इसकी वेबसाइट है abacus dot U P S D C dot G O V dot in पर आपको सारी चीज़ें पोर्टल पर क्या-क्या अपलोड करना है, महाविद्यालय के शिक्षकों एवं जो विद्यार्थी हैं उनका पंजीकरण संबंधित जो भी प्रविष्टियां हैं उनको अपलोड करने के संबंध में ये नोटिस जारी किया गया है। अगर आप लोग ये प्रक्रिया नहीं करते हैं तो शायद आपका जो रिज़ल्ट है या जो आपकी सारी प्रक्रियाएं हैं वो कैंसिल हो सकती हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें और समझिए क्या है सारी चीज़ें, जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय यानी कि Rajju bhaiya university की ओर से ये नोटिस जारी किया गया है। और इसमें जो छात्र जो भी छात्र छात्राएं हैं उनके लिए नोटिस है। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी की छोटी से लेकर के बड़ी तक की जो भी खबरें हैं, अपडेट है, आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले और सटीक न्यूज़ मैं देने की कोशिश करता हूं। ठीक है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब जो ये अपडेट है, लोगों को लग रहा है कि बहुत छोटी अपडेट है, इसको हम नहीं दे। बहुत सारे चैनलों जो, जो कि बड़ी-बड़ी अपडेट्स देखें देते हैं और आप लोग जा कर के उनको वही रिस्पांस भी देते हो। मैंने कई सारे में देखा कि ये जो छोटी अपडेट्स होती हैं ये नहीं, लेकिन यही छोटी-छोटी गलतियां जो हैं आपको बड़ी गलतियों की ओर ले जाती हैं। तो इसको देखिए और समझिए ये क्या चीज़ है, इसमें सारी चीज़ें दी गई हुई हैं। अब देखिए यहाँ पर समस्त राजकीय अशासकीय सहायता प्राप्त स्वपत्ति महाविद्यालय यानी कि जो भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं, प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी Rajju bhaiya university प्रयागराज, उत्तर प्रदेश शासन के आबिकस पोर्टल, ये इसकी वेबसाइट है, में महाविद्यालयों, शिक्षकों एवं विद्यार्थियों के पंजीकरण से संबंधित प्रविष्टियां अपलोड करने के संबंध में ये नोटिस जारी किया गया है। चलिए दोस्तों पढ़ते हैं नोटिस क्या है। कृपया उपरोक्त विषयक उत्तर प्रदेश शासन के शा-, शासनादेश संख्या, ये शासन की जो एक पत्रक अपलोड की गई थी, के संदर्भ में ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसमें शासन द्वारा आबिकस पोर्टल का प्रारंभ किया गया है, जिसमें राज्य के सभी महाविद्यालयों तथा उनके शिक्षकों एवं विद्यार्थियों का पंजीकरण तथा उनसे संबंधित अकादमिक प्रविष्टियां अपलोड करना अनिवार्य है। अतः सभी प्राचार्य प्राचार्य अविलंब आबिकस पोर्टल में पंजीकरण करना सुनिश्चित करें। सभी महाविद्यालय एक नोडल की नियुक्ति करेंगे तथा विश्वविद्यालय को सूचित करेंगे। इसके साथ ही महाविद्यालय अपनी वेबसाइट में नोडल अधिकारी का उल्लेख संपर्क विवरण के साथ सुनिश्चित करेंगे।
ठीक है, तो यहाँ पर जो भी विद्यार्थी हैं, जो चाहे फर्स्ट ईयर के हों, चाहे सेकेंड ईयर के हों, चाहे थर्ड ईयर के, किसी भी कोर्स के हों, बीए, बीएससी, बीकॉम, किसी भी कोर्स के हों, उन सबको आबेकस पोर्टल पर अपनी जो अकादमिक प्रविष्टियां हैं उनको अपलोड करना होगा, यानी पंजीकरण ये करवाना ही होगा आपका। नीचे क्या दिया गया है, राजकीय महाविद्यालय सर्वप्रथम प्रधानाचार्य की पंजीकरण करेंगे तथा क्षेत्रीय उच्च अधिकारी द्वारा उनको अनुमोदित यानी कि अप्रूव्ड किया जाएगा तथा अनुमोदन के लिए क्षेत्रीय उच्च अधिकारी से संपर्क करेंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर नीचे दी गई हैं, काफ़ी इसमें बताया भी गया है कैसे आपको अपलोड करना है, क्या-क्या सारे प्रोसेस हैं, वो सारी चीज़ें भी नीचे इसमें दी गई हैं। ठीक है, तो ये पहले जो नोटिस जारी हुआ था 19 अप्रैल को, वो नोटिस है, इसमें सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल गई। चलिए दोस्तों, जो आज हम लोग यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे कि आप सभी को अबेकस पोर्टल पर क्या रजिस्ट्रेशन पंजीकरण करना है, चाहे आप फर्स्ट ईयर के विद्यार्थी हो, चाहे सेकंड ईयर के, चाहे थर्ड ईयर के, किसी भी ईयर के विद्यार्थी हो, सबको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन पर पंजीकरण करना है और जितनी अकादमिक प्रविष्टियाँ हैं आपकी उन सभी को अपलोड करना है। ठीक है, ये तो रहा आपका जो ऑफिशियल वेबसाइट की ओर से नोटिस जारी हुआ था, प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय Rajju bhaiya university प्रयागराज में जो ऑफिशियल वेबसाइट उसकी ओर से ये नोटिस जारी किया गया था। 31 मई को ये नोटिस जारी हुआ था। ठीक है, तो ये अपडेट्स आने में थोड़ा सा लेट हुआ, बट अभी सभी लोगों को क्या करना है, इसकी जो लास्ट डेट है वो 5 जून तक है। ठीक है, 5 जून तक ये लास्ट डेट है, आपको 5 जून तक ये सारी चीज़ें करवा लेना है। चलिए दोस्तों, एक नोटिस और जारी हुआ था 31 मई को, उसकी ओर हम लोग देखते हैं कि उसमें डेट दी गई है कि कितनी मई को ये जारी, कितनी मई तक ये स्टार्ट रहेगा। ठीक है, तो हम लोग चलते हैं उस नोटिस। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये नोटिस भी इकतीस मई को ही जारी हुआ था। उसी अबेकस पोर्टल के शिक्षकों द्वारा अकादमिक सूचनाएं अपलोड किए जाने के संबंध में ये नोटिस है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आदेश के क्रम आप सभी शिक्षक अबेकस पोर्टल में अपना पंजीकरण करके वंचित सूचनाओं की को किसी भी स्थिति में 5 जून तक अपलोड करें। ठीक है, ये 5 जून तक आपको क्या करना है, अपलोड करवा लेने हैं अपने सारे जितनी भी सारी चीज़ें हैं। तो ये नोटिस भी जारी हुआ है और कैसे आपको करना है ये सारी चीज़ें भी इसमें यहाँ पर दी गई हुई हैं। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं पंजीकरण की प्रक्रिया को सर्वप्रथम ये यहाँ से पूरा चीज़ें दी गई हैं, आप लोग पढ़ना चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हैं वीडियो पुश करके। ठीक है, ये यहाँ से ये सारी चीज़ें दी गई हुई हैं, ऐसे यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कैसे आपको अपलोड करना है, पासवर्ड लॉगिन करके ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हुई हैं। ठीक है, तो ये नोटिस था आप सभी दोस्तों के लिए जो कि हमसे जुड़े हुए हैं। हमारा ये काम है कि आपका तक कोई भी छोटी न्यूज़ हो या बड़ी अपडेट्स हो, सबको आपको देना है। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि बस आपको बड़ी-बड़ी न्यूज़ मिले, ऊपर का सब कुछ मिले, ज़्यादा ओवर स्मार्टनेस बनते हैं तो फिर आप जा सकते हैं, यहाँ से भीड़ की कोई ज़रूरत नहीं है। जितने भी छात्र छात्राएँ मुझसे जुड़े हुए हैं और वो मेरे ऊपर विश्वास रखते हैं कि हाँ हमें बताया जाएगा ये सारी चीज़ें, तो मैं उनको बता दूं कि आप लोगों को कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। जब तक मैं ये चीज़ कर रहा हूँ आपको छोटी से लेकर के बड़ी अपडेट तक मिलेगी, सारी चीज़ें यहाँ आपको देखने के लिए मिलेंगी, ये मैं आपसे दावा करता हूँ, ठीक है। लेकिन जब तक मैं कर रहा हूँ तब तक, ठीक है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि हमेशा यही होगा, बट जब तक मैं ये कर रहा हूँ आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं होगी। एक छोटी सी अपडेट से लेकर के आपको हर एक बड़ी अपडेट तक मैं आपको यहाँ से नोटिफिकेशन दूंगा, आप तक पहुँचाऊँगा ये खबर, ठीक है। तो यहाँ ये हो गया दोस्तों, ये स्क्रीनशॉट आप लोग देख सकते हैं, ये भी प्रोफेसर राजेंद्र जोशी रावी है, यानी कि राज्य विश्वविद्यालय के छात्र आबेकस पोर्टल पर दर्ज करेंगे रिकॉर्ड। ये सारी चीज़ें ये भी आज के पेपर में निकला था। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी रज्जू भैया वे रावी विश्वविद्यालय के सभी छः सौ बावन कॉलेज कॉलेजों के शिक्षक छात्रों के लिए जारी किया निर्देश। ये इसमें भी सारी चीज़ें वही दी गई जो हम लोग अभी तक पीछे डिस्कस करके आ रहे हैं, ठीक है। तो ये भी क्या है कि जो भी सारी चीज़ें हैं वो इसमें भी दी गई हैं, आप लोग इसे भी पढ़ना चाहें तो यहाँ से पढ़ सकते हैं, या आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आप लोग वहाँ पर देखें भी होंगे ये सारी चीज़ें। तो यहाँ से क्या होता है, इस पर बच्चे ज़्यादा विश्वास नहीं करते हैं न्यूज़पेपर पर, जो भी आपके पेपर न्यूज़पेपर होते हैं उन पर विश्वास नहीं करते। तो ऑफिशियल वेबसाइट भी मैंने इसके पहले दिखा दिया है, ठीक है। अगर आपको वो ऑफिशियल वेबसाइट जो पीडीएफ है उसका चाहिए तो आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके डाउनलोड कर भी सकते हैं। मैंने फिर कह दिया हूँ मैं कि आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है, मैं सारी चीज़ें आपको यहाँ से उपलब्ध करा दिया हूँ, सारी चीज़ें आपको बता दिया हूँ, लास्ट डेट क्या है, कैसे आपको पंजीकरण करना है, ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ से हो चुकी हैं। और अगर आपका कोई अभी भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए और अपने सभी दोस्तों तक शेयर ज़रूर करिए वीडियो। और ये वीडियो में लगभग मैं आप एक टारगेट लेके चलता हूँ, कम से कम आप एक हज़ार, ये टारगेट है मेरा कि अगर एक हज़ार यहाँ पर व्यूज़ आते हैं इस वीडियो में तो मैं आप लोगों के लिए ये अपडेट्स तो अभी तक देता ही देता हूँ। एक और बहुत बड़ी अपडेट्स है जो कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह विश्वविद्यालय की ओर से निकल कर आने वाली है। अभी तक उसका जो है, मैं बता दूं कि उसकी जो नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस अभी नहीं जारी हुई, बट बहुत जल्द ही जारी कर दी जाएगी और वो सेमेस्टर के रिजल्ट को लेकर के है। तो आप लोग इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक शेयर ज़रूर कीजिए। अगले वीडियो में जब हम मिलेंगे तो बात करेंगे सेमेस्टर एग्जाम के रिजल्ट के बारे में। कमेंट बॉक्स में अगर आपका कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो आप ज़रूर से ज़रूर पूछिए। सो दोस्तों थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।